तो आज हम बात करेंगे Korean Armistice Agreement के बारे में यह क्या है किन किन कंट्रीज के बीच में यह साइन किया गया था पूरी डिटेल में हम बात करेंगे और अगर आप लोगों को यह वीडियो यूजफुल लगे देंड डू लाइक सेरें सब्सक्राइब टू सब्सक्राइब टू सब है तो सबसे पहले इनकी जिखाफीकल लोकिशन देख लेखते हैं नॉर्थ कॉरिया और जो शाउत कॉरिया है जैसिकि घ्लूमल में पेजाओ देखे तो हम यह नॉर्थ अमेरिका है यहाँ पे साथ साउत अमेरिका है यह अ फ्रिकन कॉन्टिनेंट है यहाँ पर औस्टेलि यह रैड वाला North Korea है और इसके नीचे वाला South Korea है और यहां पर यह है जपान और यह एरिया जो है यह Pacific Ocean और यह जो है यह है Sea of Japan और यहां पर है East China Sea अब हम थोड़ा North Korea और South Korea के रिलेशन्स के बारे में जान लेते हैं तो यह पहले North Korea और South Korea का जो रिजन है पूरा पहले एक सिंगल नेशन्स हुआ करता था बट इसको एनेक्स किया गया था जापान के द्वारा 1910 1910 में और 1945 में World War 2 के टाइम पे यह दो नेशन्स में डिवाइड हो गया था एक North Korea और एक South Korea और बाद में इधर एक Korean War भी हुई थी 1950 से 1953 तक उस टाइम पे एक Armistice Agreement sign किया गया था जो की कोई Peace Treaty या Peace Agreement नहीं है और यह क्या है उसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे पर पहले North Korea, South Korea के बारे में समझ लेते हैं North Korea जो की एक One Party States है जिसको की Communist State पी हम बोल सकते हैं जारे में इसको किम ढारे जी जो है उसके द्वारा, रूल किया जाता है उसके द्वारा इसको चलाया जाता है और जो South Korea है उसको 1987 तक 1987 तक इसको एक Party के दronics द्वारा जो military dictator असर में द्वारा इसको चलाया जाता था बटed 1987 के बाद यहां पर direct election होने लगे और जो Korean Peninsula जो है पूरा Korean Peninsula जो है उसको इन दोनों के द्वारा claim किया जाता है North Korea और South Korea के द्वारा और जो दोनों कंट्रीज है North Korea South Korea जो है इन दोनों के द्वारा United Nations को join किया जा चुका है वो किया गया था 1991 में 1991 में 1991 में और जादे तर जो मेंबर से उन सब के द्वारा इन दोनों कंट्रीज को recognize भी किया जाता है और यह Korean Armistice Agreement जो है इसको बेसिकली 27 जुलाई 1953 को sign किया गया था हुआ यह था कि 1950 से 1953 तक जो वोर चली थी उस टाइम पे एक साइड में थी चाइना और नॉर्थ कोरिया और दूसरी साइड में थी United Nations Command जिसको किलेड किया गया था United States के द्वारा तो इन दोनों के द्वारा बाद में 1953 में 27 जुलाई को जो चाइना के और नॉर्थ कोरिया के जो मिलिटरी कमांडर थे उनके साथ में और जो United States के द्वारा United Nations Command जो लैड की गई थी उनके द्वारा इसको sign किया गया था इस ट्रीटी को जिस ट्रीटी का नाम है Korean Armistice Treaty या फिर Korean Armistice Agreement और यहां पर एक इंपोर्टेंट चीज यह भी है Demilitarized Zone यह क्या है यह बेसिकली जैसे नॉर्थ कोरिया यहां पर और साथ कोरिया वाला जो यहां पर है यहां पर एक Demilitarized Zone भी बनाया गया था जो कि 2 किलोमेटर लंबा जोन है और जो नॉर्थ कोरिया की जो Capital है जिसको कि पेगॉंग बोलते हैं उससे 210 किलोमेटर की दूरी पर है और जो सियोल है जो कि साथ कोरिया की Capital है उससे 60 किलोमेटर की दूरी पर है और यह Demilitarized Zone है इसके अंदर एक joint security area भी है यहां पर बेसिकली जो भी factories होती है यहां पर North Korea में काईसोंग एक जगा है ठीक है काईसोंग का जो एरिया है वहां पर North Korea और South Korea दोनों countries के द्वारा जो factories है jointly operate की जाती है और वहीं के पास में ही एक joint security area भी है और इन दोनों countries के बीच की जो border line है जिसको की military demarcation line के नाम से जाना जाता है और यह जो demilitarize zone है काफी ज़्यदा important इस वज़े से है कि यह किसी की भी जगा नहीं है जो demilitarize वाला जो zone है दोनों countries के पास में यह किसी की भी जगा नहीं है और साट साल से ज़्यादा period से इस जगह पर और कुछ है ही नहीं कोई लोग भी नहीं रहते हैं मेंली यहां पर wild life पाई जाती हैं और यह काफी न्यूज में इस वज़े से था कि लास्ट यह United States की जो प्रसीडेंट है Honorable Donald Trump उनके द्वारा मीटिंग की गई थी North Korean जो लीडर है Kim Jong उनके द्वारा इस जोन में जिस जोन को demilitarize zone बोलते हैं जो की दोनों Koreas को North Korea और South Korea उन दोनों को separate करता है ओके तो यहीं थे कुछ important facts जो Korea की armistice agreement है उससे related hope you guys find it useful and if you find it useful then do like share and subscribe to study couch thanks for watching and have a good day